दोस्तों मान लो कि मैं एक लाख उर्पे बैंक में कैश जमा करता हूँ तो बैंक कैशर मुझसे कैश लेने के बाद बैंक के सिस्टम में मेरे अकाउंट के अगेंस्ट एक लाख उर्पे की क्रेडिट एंटरी करेगा और जो कैश मैंने कैशर को दिया है वो उस कैश को बैंक क ट्रेजरी में रख देगा। लेकिन रिसेंटली ओडिसा में ICI से बैंक के एक एम्पलोई ने एक करोड़ पिचासी लाख रुपे का फ्रोड कर दिया। अब जो भी कस्टमर बैंक में कैश जमा करवाने आता ये एम्पलोई उससे कैश ले लेता था और बैंक के सिस्टम में लियोए कैश की एंट्री भी कर देता था लेकिन उस कैश को बैंक की ट्रेजरी में रखने की बजाए अपने साथ घर ले जाता था। ऐसा करके धीरे धीरे इस एम्पलोई ने एक करोड़ पिचासी लाख रुपे अपने घर में जमा कर लिये और फिर बैंक से रिजाइन कर दिया लेकिन कुछ टाइम बात बैंक कोड़िट में जैसे ही कैश मिसमैच मिला तो बैंक स्टाफ ने पुलीस कंप्लेंट करवाई और फाइनली पुलीस ने बड़ी मशक्कत के साथ इस प्रोस्टर को अरेस्ट कर लिया